न पूछो ज़माने से कि क्या हमारी कहानी है, हमारी पहचान तो बस इतनी है कि हम हिंदुस्तानी हैं। नमस्कार, मैं नूरजहां और आप देख रहे हैं JANHit AWAZ. आज 26 जनवरी 2024, आज आज ही के दिन हमारा संविधान जो है वो बन के लागू हुआ था और आज ही के दिन को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। आज ही के दिन जो है गणतंत्र दिवस जो मनाया जाता है, इसका यही कारण है कि संविधान से जुड़ी सभी चीज़ें इसमें हैं और आज जो गणतंत्र दिवस हम मना रहे हैं इसकी देन बस बाबा साहेब है, जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो हैं, जिन्होंने ये संविधान लिखा, इसी के कारण आज हम आज़ादी से जी सकते हैं और आज़ादी से अपनी बातों को रख सकते हैं और हमें अपने बोलने का अधिकार, जो चीज़ें सभी चीज़ें संविधान में लिखी हैं वो सब हमारे बाबा साहेब की देन है, जिसकी वजह से जो जिसकी वजह से समाज आगे बढ़ रहा है। आज हम लोकतंत्र आज हम लोकतंत्र समाज में जी रहे हैं, राजतंत्र नहीं चल रहा है, तानाशाही नहीं चल रही है, लोकतंत्र के हिसाब से हम जी रहे हैं और आज ही का दिन जो है गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है। सबसे पहले आपको मैं गणतंत्र दिवस की शुभकामनाएं देना चाहूँगी, जिसकी वजह से आज हमारा समाज जो है खुल के जी पा रहा है, हर धर्म को अपनी बात रखने की आज़ादी है। आज ही के दिन 26 जनवरी के दिन, आज ही के दिन परेड निकाली जाती है, हर राज्य हर राज्य की परेड निकल रही है, इसमें सभी राज्यों को दिखाया जाता है, हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश, हर चीज़ें उसमें दिखाई जाती है, मतलब किसी चीज़ को भी पीछे नहीं दिखाया जाता है, हर चीज़ उसमें दिखाई जाती है। INDIA को एक सेकुलर कंट्री माना जाता है कि हर धर्म के जो लोग हैं वो इसमें रहते हैं। लेकिन आज 2024 आ चुका है, पिछहत्तरवां जो है गणतंत्र दिवस हम मना रहे हैं, लेकिन एक चीज़ जो है वो आज भी हमें देखने को मिल जाती है कि जहाँ पे हमें वंदे मातरम और भी देश से जुड़े तमाम नारे लगाने चाहिए, वहीं आपको दिख जाएगा कि लोग जेएसआर के नारे लगा रहे हैं। मतलब अभी भी मतलब जो INDIA को धर्मनिरपेक्ष देश माना जाता है, उसमें अभी भी एक समुदाय के लोगों को इतनी ज़्यादा इतनी ज़्यादा आज़ादी दे दी गई है कि जिस दिन गणतंत्र दिवस वाले दिन हमें वंदे मातरम जैसे और तमाम देश के नारे लगाने चाहिए, वहाँ पे वो जेएसआर के नारे लगा रहे हैं। मतलब परेड चल रही है और जेएसआर के नारे लगाए जा रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ देखा जाए तो पचहत्तरवां गणतंत्र दिवस है, इसी संविधान के चलते हमें अपने बोलने का अधिकार है, हमें अपनी बातें रखने का अधिकार है जो हमें बाबा साहेब ने दिया है। प्रतिवर्ष 26 जनवरी को मनाया जाने वाला एक गणतंत्र दिवस नागरिकों के दिलों में एक विशेष स्थान रखता है, क्योंकि उस क्षण को चिन्हित करता है जब भारत का संविधान लागू हुआ था। इस दिन भारत ने समानता, धर्मनिरपेक्षता और स्वशासन के लिए प्रतिबंधित गणतंत्र के रूप में अपनी पहचान बनाई कि हम सभी को इक्वल माना जाता है, हम सभी को समान अधिकार दिया जाता है, धर्मनिरपेक्ष देश है, मतलब सभी धर्मों को इसमें जीने का अधिकार है, कोई एक समुदाय को विशेष विशेष रूप से नहीं देखा जाएगा कि एक ही समुदाय है उसी के हिसाब से हम आगे बढ़ेंगे, नहीं। लेकिन हमारे संविधान में ये लिखा है कि हर समुदाय को अपनी बात, चाहे वो किसी धर्म का हो, चाहे वो चाहे वो S C, S T, O B C हो, चाहे वो और जनरल कास्ट का हो, सभी को इक्वल माना गया, सभी को किसी को विशेष जो अधिकार है नहीं दिए गए, इसमें सभी को इक्वल अधिकार दिए गए हैं ताकि सबको एक ही नज़र से देखा जाए। बाबा साहेब की कहानी आपको पता होगी किस तरीके से एक बहुजन होने के नाते उनको किस तरीके से सताया जाता था। मतलब वो एक स्कूल तक में पढ़ने जाते थे तो उनको अलग बैठा दिया जाता था, पानी अलग होता था उनका, लेकिन उन्होंने ये ठान लिया था कि मैं ऐसा दूसरों के साथ नहीं होने दूंगा, जो बहुजन समाज है उसके साथ नहीं होने दूंगा, समानता का अधिकार जो है मैं सबको दिलवाऊंगा। जो ग-, जो संविधान बाबा साहेब ने लिखा है आज उसी के जरिए से लोकतंत्र स्थापित है, आज उसी के जरिए से हमारा जो देश है वो उसी के जरिए से आगे बढ़ता है, उसी कानून को फॉलो करता है ताकि देश आगे बढ़े। देश में मनुवादी विचारधारा खत्म करने में हमारे बाबा साहेब का बहुत बड़ा बलिदान है कि आज मनुवादी विचारधारा खत्म हो चुकी है और लोकतंत्र स्थापित हो चुका है। लेकिन उसके बाद भी कई चीज़ें हमें ऐसे देखने को मिल जाएंगी आज भी जो कट्टर धर्म के लोग हैं वो अपने धर्म से हट के चीज़ों को नहीं करते हैं, अपने धर्म को लेके इतने कट्टरवादी हो जाते हैं कि दूसरे के धर्म का अपमान करने पे उतर आते हैं। आपने तमाम वीडियो में ऐसा देखा होगा कि चर्च के ऊपर भगवा कलर का झंडा लगा रहा है तो कोई कुछ और चीज़ें ऐसी नज़र आ जाएंगी, लेकिन कहाँ तक सही है ये? क्योंकि हमें सभी अपने धर्म को मानते हुए दूसरों के धर्म का भी सम्मान करना बेहद ज़रूरी है। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमने संविधान को अपनाया और 26 जनवरी 1950 को संविधान लागू हुआ। इसके लागू होने के बाद हमारे देश की स्थिति लगातार सुधरती चली गई और देश में लोकतंत्र स्थापित होता चला गया। जहाँ पे एक तानाशाही देश था, जहाँ पे राजतंत्र चलता था, अंग्रेजों से छुटकारा पाने के बाद यहाँ पे लोकतंत्र स्थापित हुआ और उसके बाद तमाम सरकारें आई, सरकारें बदली। आपने देखा होगा कि हमें अब अपने जो नेता हैं यानी जो हमारे प्रधानमंत्री, उनको चुनने तक का अधिकार है कि हम कौन सा प्रधानमंत्री चाहते हैं। लेकिन संविधान से पहले, संविधान बनने से पहले ऐसा नहीं होता था। पहले राजतंत्र स्थापित था कि वो लोग हम पे राज करेंगे, जो हमारे साथ हो सकता है वो कुछ भी कर सकते थे हमारे साथ। लेकिन जब ये 26 जनवरी 1950 को संविधान स्थापित हुआ, उसके बाद हमें तमाम चीज़ें देखने को मिलती होंगी कि अगर हमारे साथ कोई भी कुछ गलत करता है तो हमें उसको बोलने का अधिकार है, और हमारे साथ कुछ भी चीज़ें अगर होती हैं तो हम, हमारे पास पुलिस है, हम उसके पास जा सकते हैं और अपनी चीज़ें जो है वो बता सकते हैं कि हमारे साथ ऐसा ऐसा हुआ है, हमारे साथ कुछ भी गलत हो रहा है तो उस पर ध्यान दिया जा सकता है, उस पर एक्शन लिया जा सकता है। संविधान में सबसे पहले हमें यही अधिकार है कि हम मानव हैं, मानवीय हैं, हम भारतीय हैं, उसके बाद है हम हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई। ये संविधान हमें बनाता है कि हम पहले भारतीय हैं, उसके बाद कोई धर्म के हैं। इसलिए सबसे पहले संविधान को लागू होने से पहले उसमें किसी विशेष धर्म का जो चीज़ें हैं वो नहीं लिखी गई है। सबसे पहले यही बताया गया हम समाज के लोग हैं, हम हिंदुस्तान में रहते हैं, हम हिंदुस्तानी हैं। उसके बाद बाकी चीज़ें आती हैं कि आप किस धर्म से आते हैं, क्योंकि संविधान हमें एक जीने का जीने का तरीका सिखाता है कि किस तरीके से जीना चाहिए। संविधान से ही कानून चलता है, संविधान से ही देश चलता है। संविधान नहीं है तो कुछ नहीं है। अगर लोकतंत्र नहीं होता, अगर ये गणतंत्र दिवस नहीं मनाया जाता और ये संविधान नहीं लिखा गया होता तो आज हमारे देश की स्थिति और देशों की तरह होती जहाँ पे संविधान स्थापित नहीं है। क्योंकि जो हमारा गणतंत्र दिवस है उससे प्रेरित होकर कई जगहों पर इस चीज़ को माना जाता है कि लोकतंत्र जहाँ पे अच्छे से स्थापित हुआ है और जहाँ पे लोकतंत्र को अच्छे से फॉलो किया जाता है वो है हिंदुस्तान, जहाँ पे लोकतंत्र में चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी। लेकिन आज के दौर में अगर भाजपा सरकार की बात करें, जिस तरीके से उन्होंने उनका एजेंडा चलता है, हिंदू राष्ट्र बनाने की बात करते हैं, और दूसरी तरफ एक तरफ एक तरफ देखा जाता है कि INDIA को धर्मनिरपेक्ष देश माना जाता है जहाँ पे हर धर्म के लोग रहते हैं, वहीं दूसरी तरफ हिंदू राष्ट्र बनाने की मांग हो रही है। मतलब अगर हिंदू राष्ट्र स्थापित हो गया, क्या चीज़ें वही रहेंगी? क्या चीज़ें जो संविधान में लिखी गई हैं, क्या हिंदू राष्ट्र स्थापित होने के बाद चीज़ें वही रहेंगी? ये वही चीज़ें हैं कि अगर हिंदू राष्ट्र स्थापित हो जाता है तो बाकी के धर्म के जो लोग हैं, जो मुस्लिम हैं, सिख हैं, ईसाई हैं और धर्म के जो लोग रहते हैं, वो लोग कहाँ जाएंगे, वो लोग कहाँ जाके रहेंगे? क्योंकि भारत तो एक सेकुलर कंट्री मानी जाती है, भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश माना जाता है। तो यही है कि गणतंत्र दिवस जो है, जो हम संविधान एक जीने का माध्यम है कि संविधान के जरिए से ही हम आगे बढ़ते हैं, संविधान में जो लिखा है हम उसको फॉलो करते हैं। लेकिन अगर एक धर्म को, धर्म के नाते अगर बोला जाए तो धर्म विशेष को उस चीज़ में नहीं दिखाया गया, हमें एक संविधान के तौर पर चलना है, क्योंकि गणतंत्र दिवस जो आज का दिन है वो बेहद ही महत्वपूर्ण माना जाता है। आज ही के दिन जो है 1950, 26 जनवरी 1950 को ये लागू हुआ था और बाबा साहेब का इसमें बहुत बड़ा योगदान है। उन्होंने पूरा संविधान अपने हाथों से लिखा था। तो हम आखिर में आपको यही बताना चाहते हैं कि संविधान ना होता तो आज हम खुल के नहीं जी रहे होते, खुल के अपनी बातें नहीं रख पा रहे होते और खुल के चीज़ें नहीं कर रहे होते जिस तरीके से संविधान हमें जीने का माध्यम बनाया जाता है। तो हमें आप इस पूरा जो गणतंत्र दिवस का जो चीज़ें हैं, ये सब चीज़ें हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर संविधान ना होता तो देश की स्थिति अभी क्या होती, क्या अभी भी वही चीज़ें हो रही होती जो गणतंत्र, गणतंत्र दिवस या संविधान से पहले थी, या, या चीज़ें अब ज़्यादा सुधर गई हैं? हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।